अगर आपका plot 25 वाई 35 का है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही जादा helpful है अगर आपका उससे थोड़ा बहुत कम जादा है तो भी आप adjust कर सकते इसे साब से बहुत ही अच्छी और modern planning है इसकी देखिए मैं इसके बारे में आपको पूरा बताऊंगा आप वीडियो में बने रहे हैं और एक चीज़ कि अगर आपका इस size का plot है या फिर आप बनाना चाहते हैं तो ये आपके लिए helpful रहेगा बहुत जादा है वीडियो देखिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि यह है यहां से हमारा कुछ line छोड़े हुए हमने जो कि हमारी यूज के लिए आएगी और यहां पर हमारा है gate जो कि है D अब हम यहां से जाते हैं ड्राइंग रूम में ड्राइंग रूम का size है 10 feet by 10 feet जो कि एक सहीं और sufficient size होता है हमारे use के लिए यहां पर एक window रहेगी आपकी दूसरी window यहां पर रहेगी यहां पर एक front में window रहेगी यहां से हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तो हमारे पास यहां पर आ जाता है bedroom जिसका size है 9 feet by 9 feet 9 inch almost 10 feet आप कह सकते हैं इसको इसमें मैं आपको column की positions भी बता इंच भाए 10 feet का यहां से कुछ पैसेज और आपकी श्टेर आप होती है यहां से बाहर के लिए पैसेज रहेगा आप अगर यहां पर पीछे देख सकते हैं इसके यह पैसेज रहेगा आपका यहां पर court yard में जा सकते हैं आप यहां से क्यूंकि यहां पर आपका gate नहीं रहे court yard में जाते हैं तो आपको WC मिलता है जिसका size रहेगा 3 feet by 4 feet और बात जो रहेगा जिसका size रहेगा 6 feet 8 inch by 4 feet का जो D2 दोनों जगे रहेंगे bedroom का size अगर हम बात करें तो 12 feet 9 inch by 10 feet का रहेगा और यहां पर हमारी window है पीछे से size देख लिजे आप 25 feet है अगर आपका 30 है और आप इस तरह की planning कर सकते हैं इसमें कोई भी issue नहीं है हमने 2 feet लगबग एपरॉफ सामने छोड़े है उस इसाप से हमारे 33 बसता है 35 का अब मैं आपको इसमें बता देता हूं बाकि इसका ही जो section है आप उसके में door आपको columns के size बताऊंगा column बगेरा कहां रख सकते हैं बताऊंगा उससे पहले आप यह देख लिए इसका cross section ground level बगेरा से हम ऐसा दिखाते हैं 9 inch इसकी brick की हमारी missionary work होगा और 10 feet इसकी height होगी slab level तक 4 inch की RCC slab 4-6 inch लेते हैं rapid wall रहेगी 3 feet height की और यह कुछ इस तरह से इसका रहेगा हमारे पास elevation अगर हम door window की बात करें तो वह भी मैं आपको बता दूंगा इससे पहले आप column की position देख लिजे column की position window आपको समझ में आ जाता है एक column हम यहाँ पर रखेंगे second यहाँ पर और third यहाँ पर यह सब load पर depend करता है इनका size लेकिन हम 8 और 9 वारा आठ वारा के रखेंगे एक यहाँ पर आता है आपका उसके बाद यहाँ पर आएगा आपका column यहाँ पर और यहाँ पर यहाँ प बाकि आप कितना floor लेकर जाना चाहते हैं वाहाँ की soil condition कैसी है उस बात पर ही depend करता है मैं बता देता हूँ आपको door window की length width कितनी होगी उनका size क्या यहाँ पर आपको दिखता होगा कि 2 feet 6 feet जैसे ही लिखा है लेकिन यह यहाँ पर inch है यह typing mistake है और mistake सभी से होती है यहाँ पर 3 feet की है ventilator की बात करें हम तो 2 feet by 1 feet 6 inch का है अब अगर हम इसमें बात करें और भी अगर आपको लगता है कि size में कुछ हो सकता है तो आप हमें comments करके जरूर बताएं और अगर कुछ आपको लगता है इसमें suggestion तो आप समामें suggestion भी दे सकते है comments करके बता सकते हैं लेकिन अगर आप चाहते हैं सामान इतार तो यह plan आपके लिए बहुत ही ज़्यादा help भूले और आप इस तरीके से कुछ अपनी planning कर सकते हैं I hope यह video आपको पसंद आया हो अगर आपको video पसंद आता है तो आप video को like करें अपने दोस्तो के साथ share करें और अगर आप चैनल पर पहली वा रहा हैं तो चैनल को subscribe करके वेल आइगन प्रेस कर लीजे आप हमसे बात करना चाहते हैं तो आप हमसे Instagram पर बात कर सकते हैं link आपको description में मिलेगी मिलते हैं next video में किसे ने topic के साथ तब तक के लिए thank you